नोट कैसे छपाई होते हैं, कहाँ पर नोट छपाई होते हैं, नोट छपाई में कितना खर्च होते हैं। भारतीय नोट छपाई से लेकर आपके हाथों में आने तक की पूरी जानकारी देते हैं। भारतीय नोट छापने के लिए जो पेपर और रंग का उपयोग किया जाता है, वह सारे सामान जापान और दूसरे देशों से लाया जाता है, क्योंकि यह पेपर और रंग बिल्कुल बहुत ही प्रीमियम होते हैं और कीमती होते हैं। और नोट छापने की प्रक्रिया भारत में किया जाता है। हालाँकि भारत के कुछ राज्य में नोट छपाई जाती है, जैसे कि मध्य प्रदेश के देवास, महाराष्ट्र के नासिक, कर्नाटक के मैसूर और पश्चिम बंगाल के सलबोनी की प्रेस में होती है। ये प्रक्रिया printing press के माध्यम से किया जाता है। भारतीय note printing press कब शुरू हुआ? साल 1975 को मध्य प्रदेश के देवास printing press में नोट छापने की प्रक्रिया शुरू किया गया था, जहां पर 20 रुपये, 50 रुपये, 100 रुपये और 500 रुपये का नोट छपाई जाती है। नोट छापने की printing press आम printing press से बहुत ही अलग होते हैं, जहां पर किसी भी आम व्यक्ति को जाना अलाउड नहीं होते हैं और वहां पर बहुत ही ज़्यादा सुरक्षित रखा जाता है। हर साल कितनी नोट छपाई होते हैं? सन 1975 को नोट छापने की प्रक्रिया शुरू किया गया था और आज के समय में प्रति साल दो सौ पैंसठ करोड़ नोट छापी जाती है, जिस पर 20 रुपये, 50 रुपये, 100 रुपये और 500 रुपये की नोट ज़्यादा होते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, भारत में कोई भी दुकानदार या व्यापारी ये नोट लेना नहीं चाहते हैं, इसीलिए 2000 के नोट छपाई नहीं किया जाता है। नोट छपाई में कितना खर्च होते हैं? जैसे कि मैंने बताया, हर साल दो सौ पैंसठ करोड़ की नोट छापी जाती है तो बहुत ही ज़्यादा लागत होते हैं। देखा जाए तो हर नोट की खर्चा अलग अलग होते हैं, जैसे कि 20 रुपया की नोट में अलग खर्चा होते हैं और 500 रुपये नोट की खर्चा अलग होते हैं। 10 रुपया के नोट में लागत आती है एक दशमलव शून्य एक रुपया, बीस रुपया के नोट में लागत आती है एक दशमलव शून्य एक रुपया, पचास रुपया के नोट में लागत आती है एक दशमलव शून्य एक रुपया, सौ रुपया के नोट में लागत आती है एक दशमलव पाँच एक रुपया, दो सौ रुपया के नोट में लागत आती है एक दशमलव पाँच एक रुपया, पाँच सौ रुपया के नोट में लागत आती है दो दशमलव पाँच सात रुपया, दो हज़ार रुपया के नोट में लागत आती है चार दशमलव एक आठ रुपया। सिक्का कहाँ पर बनाई जाती है? भारत के चार राज्य में सिक्का बनाने का प्रक्रिया चलती है। वह चार राज्य है मुंबई, कोलकाता, हैदराबाद और नोएडा। सिक्का की अहमियत नोटों के मुकाबले काफ़ी कम होते हैं, लेकिन सबसे पहले भारत में सिक्का ही पहचान थी, जिससे भारत में पैसे का अहमियत बनी है।